नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे की एटिमोंट एलसी सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है? एटिमोंट एलसी सिरप को कैसे लेना चाहिए? और एटिमोंट एलसी सिरप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? और यह भी डिस्कस करेंगे की एटिमोंट एलसी सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए? Atimon-LC syrup के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Atimon-LC syrup के अंदर salt composition लिवोसेट्रिजीन और मॉन्टेलुकास्ट होता है लिवोसेट्रिजीन एक anti-histamin drug class की दवा है जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और allergy के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़े से होने वाले लक्षणों जैसे सांस सूनना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय CT जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है एटिमोंट LC सिरप का उप्योग बच्चों में अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और allergy के लक्षणों को ठीक करने के लिए एटिमोंट LC सिरप का उप्योग किया जाता है एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी एटिमोंट LC सिरप को लेने की सला दे सकता है मधुमखी या किसी अन्यकम जहरीले जानवर के काटने की वज़ह से कोई तवचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डौक्तर एटिमोंट LC सिरप को लेने की सला दे सकता है साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर बच्चों में एटिमोंट LC सिरप की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट बच्चों में एटिमोंट एलसी सिरप की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे मुव में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना, दस्त होना, कब्स होना और उल्ती आने का मन होना आधी साइड इफेक्स एटिमोंट एलसी सिरप की वजह से हो सकते हैं. अब हम दिसकस करेंगे कि एतिमोंड-LC सिर्प को कैसे लेना recommended होता है। एतिमोंड-LC सिर्प को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तबर दो साल से लेकर 6 साल तक के बच्चों को डॉक्तर 2.5 ml एटिमोंट LC सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सला देते हैं और 6 साल से लेकर 11 साल तक के बच्चों को डॉक्तर 5 ml एटिमोंट LC सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सला देते हैं एटिमोन्ट एलसी सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको एटिमोन्ट एलसी सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि एटिमोन्ट एलसी सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को एटिमोन्ट एलसी सिरप को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है इसलिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को एटिमोन्ट एलसी सिरप को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में एटिमोंट एलसी सिरप को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है लेकिन यदि किसी व्यक्ति को एटिमोंट एलसी सिरप को लेने के बाद नींद अधिक आती है तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका एटिमोन्ट एलसी सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। कर दो हैं।